गुड मॉर्निंग बच्चों, GLOW OF PHYSICS में आप सबका स्वागत है। परिषदीय परीक्षा की तैयारी हेतु रसायन विज्ञान तथा भौतिक विज्ञान में जो बृहद श्रृंखला चल रही है उसके तहत अब जो है आपको रसायन विज्ञान में दो अंक और तीन अंक, प्यारे बच्चों ये दो अंक और तीन अंक में भी आते हैं बच्चों, क्योंकि बच्चों जो तीन अंक में आते हैं वो वन प्लस टू भी हो सकता है, one plus one plus one भी हो सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यदि आपको एक मार्क्स और दो मार्क्स के क्वेश्चन आ जाएंगे तो आपको तीन मार्क्स के क्वेश्चन भी आ जाएंगे बच्चों। तो इसका मतलब ये दो अंक या तीन अंक के महत्वपूर्ण प्रश्न है। रसायन विज्ञान कक्षा बारह, टू और थ्री, टू और थ्री मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो बच्चों आपको लिए चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित पदों को परिभाषित कीजिए। अर्थात आपको बताना है कि फ्रैंकल दोष क्या है और सार्टकी दोष क्या है। ठीक है बच्चों, तो वन प्लस वन टू, ठीक है, और ये टू प्लस वन में भी पूछा जा सकता है। इसका मतलब ये दो मार्क्स और तीन मार्क्स में भी पूछा जा सकता है। फ्रैंकल दोष क्या है और सार्टकी दोष क्या है, निश्चित तौर पे आपको परीक्षा में पूछा जाना है बच्चों। तो प्यारे बच्चों इसकी तैयारी आप निश्चित रूप से करेंगे बच्चों। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर टू की ओर लिए चलता हूं आपको। आपने स्क्रीनशॉट दे लिया होगा बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर दो आपके स्क्रीन पर है बच्चों। क्या कह रहा है, लेंथेनाइड तथा एक्टिनाइड में अंतर स्पष्ट कीजिए बच्चों। तो प्यारे बच्चों ये टू मार्क्स और थ्री मार्क्स का भी पूछा जा सकता है बच्चों। ठीक है बच्चों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, N I C L four whole power two minus अनुचुंबकीय है, जबकि N I C O whole four C O four क्या है, प्रतिचुंबकीय। बहुत बार पूछा गया है बच्चों ये प्रश्न, और इसका आंसर जो है बच्चों आप जो है जरूर ढूंढ लेंगे बच्चों। यहाँ पर इतना टाइम हमारे पास नहीं है कि हम आपको CHEMISTRY में इनको हल करके बता सकें बच्चों, तो इसके लिए आपसे माफ़ी चाहते हैं बच्चों, क्योंकि बड़े क्वेश्चन है, इसको हल करना इतना संभव नहीं है, क्योंकि आपके पास भी अब टाइम कम है। आप इसको जरूर देख लेंगे बच्चों, ये आपको मिल जाएगा बच्चों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर है। क्या कह रहा है, क्लोरोफॉर्म को पूर्णतः भरी हुई रंगीन बोतलों में क्यों भंडारण किया जाता है, आवश्यक रासायनिक समीकरण दीजिए। ये मैं पहले भी बता दिया था बच्चों, पहले भी ये क्वेश्चन आया था एक नंबर में कि क्लोरोफॉर्म को रंगीन बोतलों में क्यों रखा जाता है बच्चों, क्योंकि बच्चों क्लोरोफॉर्म जो है सूर्य के प्रकाश के साथ क्रिया करता है बच्चों। ठीक है बच्चों, और फॉस्जीन गैस बनाता है। ठीक है, क्या बनाता है, फॉस्जीन गैस बनाता है, जो कि विषैली गैस होती है बच्चों। तो प्यारे बच्चों केवल क्वेश्चन है इसमें। क्वेश्चन नंबर पांच आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित अभिक्रियाओं का रासायनिक समीकरण दीजिए।
और बच्चों ये कैसे पूछा जाएगा, इधर देखिए, पहला अभिक्रिया फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया, वुर्ट्ज़ अभिक्रिया, तो वन प्लस वन में पूछा जा सकता है और इसमें एक अभिक्रिया और दे देगा तो one plus one plus one that is three, तो तीन मार्क्स के क्वेश्चन भी बन सकते हैं बच्चों। तो प्यारे बच्चों लिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्या कह रहा है बच्चों, निम्न में प्रत्येक को एक उदाहरण सहित समझाइए। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है बच्चों आपको परीक्षा में। ये तीन मार्क्स का भी पूछा जाता है। खाद्य परिरक्षक, खाद्य परिरक्षक और कृत्रिम मधुरक, और इसके साथ एक मार्क्स का और देगा तो ये तीन मार्क्स का भी बन जाएगा बच्चों। इसलिए एक मार्क्स और दो मार्क्स के ही क्वेश्चन तीन मार्क्स के क्वेश्चन बनाएंगे और तीन मार्क्स के क्वेश्चन में अगर और जोड़ेंगे तो पांच मार्क्स का क्वेश्चन बन जाएगा बच्चों। तो खाद्य परिरक्षक और कृत्रिम मधुरक को आपको उदाहरण द्वारा स्पष्ट करना है बच्चों। और क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन पर है, मोलरता व मोललता में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोलरता और मोललता जो कि विलयन वाला चैप्टर आपने पढ़ा होगा उसमें जो है बच्चों ये आपको मिल जाएगा, मोलरता और मोललता में अंतर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप परीक्षा के लिए जरूर तैयार करेंगे, वैसे आपको आता होगा बच्चों। क्वेश्चन नंबर आठ आपके स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है, उपसह संयोजन यौगिकों तथा द्विक लवण में अंतर स्पष्ट कीजिए बच्चों। उपसह संयोजन यौगिक और द्विक लवण में क्या अंतर है आपको उसको स्पष्ट करना है बच्चों। ये दो नंबर का क्वेश्चन बनेगा, इसमें एक नंबर का क्वेश्चन और जोड़ के ये तीन मार्क्स का क्वेश्चन भी बन सकता है बच्चों। तो लिए चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की ओर। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर नौ आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित परिवर्तन कैसे संपन्न होते हैं, अर्थात ये जो परिवर्तन है कैसे बनाओगे। क्लोरोबेंजीन से डीडीटी, तो कैसे बनाते हैं बच्चों, क्लोरल से बनाते हैं, ठीक है बच्चों। क्लोरोबेंजीन से डाइफिनाइल, और बच्चों वन प्लस वन टू हो जाएगा। अगर अगर इसमें एक रिएक्शन और देता है तो ये थ्री मार्क्स का पूछा जाएगा बच्चों। इसलिए दो मार्क्स और एक मार्क्स के क्वेश्चन ही आपको तीन मार्क्स के क्वेश्चन बनाएंगे बच्चों। तो प्यारे बच्चों लिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। क्या कह रहा है, क्या होता है जब, क्या होता है जब एथिल अल्कोहल की क्रिया क्षार की उपस्थिति में आयोडीन से करते हैं। ठीक है बच्चों, क्षार की उपस्थिति में तो आयोडोफॉर्म अभिक्रिया है बच्चों। ठीक है बच्चों, हाँ। तो दूसरा है क्लोरोफॉर्म को फिनॉल तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन के साथ गर्म करते हैं। ठीक है बच्चों, ये भी नेम रिएक्शन है, रीमर टीमर अभिक्रिया है। ठीक है बच्चों, और ये दो नंबर का है, एक क्वेश्चन एक परिवर्तन और पूछ सकता है तो तीन नंबर में भी आपके पास आ सकता है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की ओर। क्या कह रहा है, निम्नलिखित का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए, सी आर थ्री प्लस। तो बच्चों आपको क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आना चाहिए, तो कितना होता है बच्चों, three D five four S one. तो, तो क्या हो जाएगा, जब तीन इलेक्ट्रॉन को दे देगा तो कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, एस का इलेक्ट्रॉन भी निकल जाएगा, डी में फाइव है तो डी में कितने हो जाएंगे बच्चों, थ्री हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, और एफ ई टू प्लस, तो एफ ई में जो है डी में कितने होते हैं बच्चों, तो आपको देखना पड़ेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो जितने उसमें रहेंगे एफ ई, इसका मतलब आपको क्रोमियम और आयरन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आना चाहिए बच्चों। और उसमें तीन इलेक्ट्रॉन आप निकाल देंगे, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन आप निकाल देंगे, जो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा उसको लिख देंगे बच्चों आप। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है बच्चों, क्या कह रहा है, फ्रियान ट्वेल्व तथा क्लोरोफार्म के उपयोग बताइए। ठीक है, इसके उपयोग बता सकता है, दो नंबर या तीन नंबर में पूछ सकता है। ठीक है बच्चों, फ्रियान ट्वेल्व और क्लोरोफॉर्म के उपयोग आपको बताने हैं बच्चों। और अगला जो है क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है परीक्षा के लिए, बहुत बार मैंने इसको देखा है, ये परीक्षा में पूछा गया है बच्चों। क्या कह रहा है बच्चों, क्रिस्टल जालक एवं एकक कोष्ठिका में विभेद कीजिए या अंतर कीजिए, इसने निश्चित आना है बच्चों परीक्षा में। ठीक है बच्चों, तो प्यारे बच्चों यहाँ पर जो है मैं इसकी शॉर्ट वीडियो बनाना चाहूंगा, तो इंतजार ही करते हैं अगले वीडियो की। चैनल पर बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।